आज हम जानेंगे पक्षियों के नाम बर्ड्स नेम चोंग यह कववा है इसका रंग काला होता है यह एक ओमनी वोरस बर्ड है यह बहुत पुद्धीमान पक्षी है इसके स्पेलिंग है C-R-O-W क्रो मिन्स कववा बच्चों यह मुर्गा है एक पालतु प्रजाती जिसका उपयोग हम खाने में करते हैं यह अनाज खाता है इसके स्पेलिंग है C-O-C-K कौक मुर्गा बच्चों यह दुनिया का सबसे उचा उड़ने वाला पक्षी है यह भारत का एक मात्र गैर प्रवासी पक्षी है यह माइग्रेटरी वर्ड है इसके स्पेलिंग है C-R-A-N-E क्रेन, सारस यह डग है डग मिन्स बत्तक यह पानी में रहने वाला एक मक्षी है इनसे हमें मांस और अंडे प्राप्त होते हैं इनकी घरदन छोटी होती है इसके स्पेलिंग है D-U-C-K इसे हम गरूड कहते हैं यह शिकार करने वाला बड़े आकार का पक्षी है यह तेज द्रिष्टी वाला प्रानी है इसके स्पेलिंग है E-A-G-L-E इगल गरूड यह बाज है यह एक शिकारी पक्षी है यह बात्साहारी होता है इसकी लगभग चालिस से अधिक प्रजाती पाई जाती है इसके स्पेलिंग है F-A-L-C-O-N फाल्क बाज बच्चों इसे राजहंस कहा जाता है यह एक कामाजिक पक्षी है यह एलगी जल वनस पती छोटी मचलियां खाते हैं काफी बार यह एक पैर पर खड़े होते दिखाई देते हैं अब इसके स्पेलिंग जान लो इसकी स्पेलिंग है F-L-A-M-I-N-G-O प्लमिंगो राजहंस यह मुर्गी है यह हमें अंडे देती है जिसका उप्योग हम अपने खाने में करते है यह घरेलू पक्षी है यह कॉक की फैमिनिन है इसकी स्पेलिंग है H-E-N हेन मुरगी बच्चों क्या आप जानते हैं कि हमिंग बर्ड दुनिया की सबसे छोटी पक्षी है और यह एक मात्र पक्षी है जो सीधा भी उड़ सकती है और उल्टा भी उड़ सकती है इसकी स्पे किंग बर्ड इसे हम किंग फीशर कहते हैं यह पक्षी जंगलों में पाई जाती है इसके पंक चमकीले होते हैं इसके सिर बड़े चूचनुकीले और पैर छोटे होते हैं इसकी स्पेलिंग है के आई एन जी एफ आई एस एच ए आर किंग फिशर यह किवी है न्यूजिलैंड की नेशनल बर्ड इसके पंक होते हैं पर यह उड़ नहीं सकती इसकी स्पेलिंग है के आई डबलू आई किवी यह मैना है इसे एशिया की देशी चड़िया माना जाता है यह जादतर मैदानों खेतों ताम तलेया के आसपास देखी जाती है इसकी स्पेलिंग है म-y-n-a मैना यह उल्लू है इसकी सबसे खास बात यह है कि यह अपनी गर्दन चार और घुमा सकती है इसे रात में दिखा पक्षी कहा जाता है इसकी स्पेलिंग है o w l ौ उल्लू इसे हम ओस्ट्रिच कहते हैं पक्षियों में सबसे बड़ा यह पक्षी उड़ नहीं सकती बल्कि यह दोड़ने वाली दुनिया के सबसे तेज पक्षी है इसकी स्पेलिंग है o s t r i c h ओस्ट्रिच यह पक्षी है इसलिए इसे पक्षियों का राजा कहा जाता है यह एक ओम्नी वोरस बर्ड है इसकी स्पेलिंग है p e a c o c k पिकॉक मोर यह एक शाकाहारी पक्षी है यह एक समसदार पक्षी ही है इसे लोग घरों में पालना पसंद करते हैं इसकी स्पेलिंग है यह कबूतर है इसका पूरा शरीर पंकों से ढखा रहता है यह अराज खाता है इसके स्पेलिंग है यह पिंगूइन है एक पक्षी लेकिन यह उड़ नहीं सकता यह परफीले जगों पर पाया जाता है इसके स्पेलिंग है P-E-N-G-U-I-M यह हंस है यह पानी पर तैरने वाला पक्षी है इसका सुभाव शांत होता है यह जोडे में रहने वाला पक्षी है इसके स्पेलिंग है S-W-A-N स्वान हंस बच्चों गोरईया हलके भूरे रंग की होती है यह घूसला भी बनाती है यह एक ओमनी वोरस और छोटी पक्षी है इसके स्पेलिंग है S-P-A-R-R-O-W स्पैरो गोरईया इसे हम टूकेन कहते हैं यह पक्षी रंग बिरंगी होती है इसके चोच बड़े होते है यह पक्षी अकेले रहना पसंद करता है इसे जहाडियों वाले जंगलों में आसाने से देखा जा सकता है इसके स्पेलिंग है T-O-U-C-A-N टूकेन यह वल्चर है यह एक ऐसा पक्षी है जो मरेवे जानवरों को खाता है इसलिए यह एक इको फ्रेंडली बर्ड है यह जुन्डों में रहना पसंद करता है इसके स्पेलिंग है B-U-L-T-U-R-E वल्चर गिद यह कट फुडवा पक्षी है इसे खुदूद के नाम से भी जान बनाते हैं इसके स्पेलिंग है W-O-O-D-P-E-C-K-E-R पुटपेकर कट फुडवा बच्चों तुमने सभी पक्षियों के नाम देख लिए अब तुम्हें मेरे साथ उन पक्षियों के नाम दूराने हैं प्रोव कव्वा कौक मुर्गा क्रेन सारस डग बत्तक इगल गरुड फालकन बाज फ्लामिंगो राजहन्स धेन मुर्गी हमिंग बर्ड भुंजन पक्षी किंग फीशर नीलकंड किवी मैना आउल उल्लू ओस्ट्रिच शुत्तुर मुर्ग पैरोट तोता पिकोग मोर पीजन कभूतर तूकन स्वान हन्स वल्चर गीड वुट्पीकर हटपुडवा से यू इन नेस्ट वीडियो कार्णी शब्स्क्राइब मैं चानल इप्यूर्ण